हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Netflix को आप अपने tv में कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आपने Netflix का कोई ऐसा प्लान ले रखा है जो कि आपके tv के लिए भी है और मोबाइल के लिए भी है, तो आप उसको अपने tv में कैसे एक्टिवेट कर सकते हैं, यही सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और ये देखिए, मैंने tv को tv में Netflix ऐप को खोल रखा है। आपको यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, साइन इन और गेट स्टार्टेड का। यहाँ पर आप साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, साइन इन। और साइन इन पर क्लिक करने के बाद ये आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा, यूज़ रिमोट यूज़ फ़ोन। ये देखिए, अगर आप यूज़ रिमोट वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे तो आपके सामने ये ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप जिस भी जीमेल आईडी से आपने Netflix का अकाउंट बना रखा है वही जीमेल यहाँ पर डाल देना और अपना Netflix का पासवर्ड यहाँ पर डाल देना। उसके बाद आपका Netflix ऐप आपके tv में चल जाएगा। और अगर आप यूज़ फ़ोन वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे, ये देखिए यहाँ पर एक स्कैनर शो हो रहा है। आप अपने मोबाइल में एक ऐप को डाउनलोड कर लेना, Q R scanner and barcode. ये देखिए, ये इस ऐप का लोगो है। और अगर आपके मोबाइल में स्कैनर है तो आपको ऐप डाउनलोड करने की भी ज़रूरत नहीं है, नहीं तो आप ये ऐप डाउनलोड कर लेना। ये इस ऐप का लोगो है। और आप इस ऐप को जैसे ही ओपन करेंगे, आप अपने tv के सामने इसको ओपन कर लेना, इस कोड को यहाँ पर स्कैन कर लेना। और ये देखिए, मैं इस कोड को यहाँ पर स्कैन करूँगा और स्कैन करने के बाद ये आपके सामने एक लिंक आ जाएगा। ये देखिए, एक लिंक आ गया है। आप इस लिंक पर क्लिक कर दीजिए। ये मैं इस लिंक पर क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर, और ये देखिए हमारा Netflix ऐप ओपन हो गया है। और यहाँ पर ये कोड भी शो हो गया है जो tv में शो हो रहा था। यहाँ पर आप साइन इन इनटू tv लिखा हुआ है, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए, साइन इन इनटू tv. और यहाँ पर डिसमिस के ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपका Netflix ऐप tv में चल जाएगा। ये देखिए, मैं आपको tv में भी दिखा देता हूँ कि मेरा Netflix ऐप चल चुका है। इस तरह से आप अपने tv में Netflix ऐप को एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।